हाई सिम्रन शेखर मुझे केस के बारे में तुमसे एक जरूरी बात करनी थी हाँ बोलो पता नहीं क्या कहने वाली थी एक तम दिमाग से निकल गया कोई बात नहीं कि याद आजाएगा हाँ याद आते फोन दुबारा करूंगी ऑक अब कि अब कहां तक पहुंचे तूं कहीं नहीं अभी तक रास्ते में हूं कि अब कि अब कि अब अब करने और याद अब आएज करता था था नहीं करने में जाएब के अब बना में में आसा जोगता तक जाना तो मैं भी खा रहाएथा था छाना एब मेंक्त आधा तब क्यान्स हैरान तो मैं नहीं, मुझे होना चाहिए जिस से मांदारी से आज तुम मेरे लिए अदालत में लड़ रही थी उसे देख के मैं अपनी नजरों में बढ़ा हो रहा था पहली बार मुझे ये ऐसास हुआ कि दुनिया में कोई तो है जो सच मुझ मुझे परोसा करता है जो आखे मुझे मासूम समझती है जी करता है, उन आखों में मैं को जाओं मैं तुम से दूर चावी किसे सकता हूँ सिम्रन मैं तो तुम्हारे इतने قریب हूँ कि चाहूं तो हाथ बढ़ा के तुम्हें चूर सकता हूँ सच पुछो तो जिस तरह फोन हाथ में पकड़े सीडियों पे बैठी कुमसुम तुम मेरा इंतजार कर रही हो उसे देख के मुझा जाना करा है जी करता है तो मैं अपनी बाहों में उठा के यहां से दूर ले जाओ बहुत दूर जो मेरी रूह को चैनते प्यार दे वो खुशी बन गए हो तुम जिन्दगी बन गए हो तुम जिन्दगी बन गए हो तुम जो मेरी रूह को चैन दे प्यार दे वो खुशी बन गए हो तुम जिन्दगी बन गए हो तुम जिन्दगी बन गए हो तुम जिन्दगी बन गए हो तुम जिस्म से जान तक पास आते गए इन गाहों से दिल में समाते गए जिस्म से जान तक पास आते गए इन गाहों से दिल में समाते गए जिस हसी हाब की फी तमन मुझे हाँ वही बन गए हो तुम जिन्दगी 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 बन गए हो तुम कर दो हर किसी से जिसे मैं चुपाती रही में खुदी में जिसे गुन गुनाती रही हर किसी से जिसे मैं चुपाती रही बेखुदी में जिसे गुन गुनाती रही मैंने तल हा कभी जो लिखी थी वो ही शारी बन गए हो तुम जिन्दगी बन गए हो तुम जिन्दगी बन गए हो तुम जो मेरी रूह को चैन ते प्यार दे वो खुशी बन गए हो तुम जिन्दगी बन गए हो तुम जिन्दगी बन गए हो तुम जिन्दगी बनके हो तुम